हेलो दोस्तों, नमस्कार। Profit guru चैनल में एक बार नए मार्केट अपडेट के साथ आप लोगों का स्वागत करता हूं। तो दोस्तों, यह पांच Stock काफ़ी ऊपर जाने वाले हैं। अभी कैसे जाने वाले हैं ये टेक्निकल रीज़न से पता चलेगा। अब देखिए, ये मेरा कोई रिकमेंडेड नहीं है, ये मेरे ओपिनियन से मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि ये बहुत ऊपर जाने वाले हैं। अभी मैं बोल दूंगा कि ये बहुत नीचे जाने वाले हैं, फिर उस कंडीशन में आप क्या करोगे? अगर ये Stock क्या आप लोगों के पोर्टफोलियो में, तो क्या Stock को आप कल जाके सेल करोगे, प्रॉफिट बुक करोगे, लॉस बुक करोगे? तो बिल्कुल भी इस चीज़ को फॉलो मत करिएगा। ये मैं खाली आपको अपडेट दे रहा हूँ कि ये Stock ऊपर जाएंगे, ये मेरी एक थीम है, ये मेरा एक एनालिसिस बोल रहा है, ठीक है। तो एनालिसिस को फोकस करिएगा, जहां पर आप लोगों को चीज़ सीखने को मिलेगी, जिससे आप खुद भी इस पॉइंट को एनालिसिस कर पाओ, ठीक है। इस टॉपिक को नोट करिएगा और अपना माइंड में सेव करिएगा, क्योंकि आगे भी आपको ये बहुत काम आने वाला है। तो चलिए जानते हैं कौन से पांच Stock है और किस रीज़न से ऊपर जाने वाले। तो फटाफट से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले एक और चीज़ मैं आप लोगों को बोलना चाहूँगा, नीचे डिस्क्रिप्शन में दोस्तों आप लोगों के लिए Profit guru की क्लास चैनल का लिंक दिया हुआ है, जाइए फटाफट से उस चैनल को विजिट करिए, सब्सक्राइब करिए, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी आप लोगों के लिए बेहतरीन स्विंग ट्रेड का जो लेवल है वो अपडेट कर दिया गया है। तो चलिए सबसे फर्स्ट और धमाकेदार Stock के ऊपर चलते हैं। तो यहां पर आप देख सकते हो ट्रेडर्स, हम आ गए हैं एंजल broking के टर्मिनल के ऊपर, एकदम बेस्ट ब्रोकरिंग फर्म है। अगर अभी तक आप लोगों ने Demat account open नहीं किया है, ठीक है, तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आप लोगों को एंजल broking का Demat account का लिंक मिलेगा, जाइए फटाफट से वहां पर जाके Demat account open करिए और हमसे कॉन्टेक्ट करिए, हम आपकी काफ़ी हेल्प करेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो हमने Stock को सिलेक्ट किया दोस्तों, ये Stock है महिंद्रा एंड महिंद्रा, ठीक है, जो आज की डेट में काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस दिया है इंट्राडे मार्केट में। सिंगल डे मतलब वन डे का चार्ट पैटर्न यहाँ पर लगा हुआ है। अब देखिए, अभी दो दिन पहले भी मैंने ये Stock आप लोगों को अपडेट किया था कि इस Stock में एक फ्रेश ब्रेकआउट की कंडीशन बन रही है। क्यों बन रही है, देखिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं। यहां पर, यहां पर बहुत अच्छा इसने क्या करके रखा था दोस्तों, बहुत अच्छा सपोर्ट लिया था। यहां पर देखिए, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार एक ही पॉइंट पे सपोर्ट लिया। रिजेक्शन की बारी आती है, ठीक है, सॉरी रिजेक्शन पे थोड़ा सा हमारा लाइन आड़ा हो गया। यहां पर देखिए ये, तो यहां पर क्या हो रहा है दोस्तों, फर्स्ट पॉइंट पे रिजेक्शन, सेकंड पॉइंट पे, थर्ड पॉइंट पे इसको ब्रेक किया। अब देखिए यहां पर नीचे आया, ऊपर जाने में फेल हुआ, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जाने में फेल, फिर नीचे आया, फिर ऊपर जाने में फेल। यहाँ पर रिजेक्शन बन चुका था, फॉल आया, ये फॉल काफ़ी लंबा चला और यही फॉल ने दोस्तों Stock को काफ़ी कॉन्फिडेंस दिया। क्यों दिया? क्योंकि यहाँ पर देखिए, यहाँ पर आधे ट्रेडर्स ने प्रॉफिट बुक किया, फिर सेलिंग प्रेशर आया। तो यहाँ पर जितना सेलिंग प्रेशर इसमें बढ़ा उतना इसके ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ा। क्यों दोस्तों?
क्योंकि आप देख सकते हो हर बार क्या हो रहा था, हर बार यहाँ पर आके सपोर्ट बन रहा था, ठीक है। ट्रेडर्स आ रहा था, देख रहा था कि यहाँ पर पोजीशन बन रही है इस सपोर्ट से। तो यहाँ लास्ट टाइम भी मतलब यहाँ पर जब ये Stock आया तो यहाँ पर ट्रेडर्स ने सोचा चलो ठीक है, यहाँ पर हम पोजीशन बनाते Stock को ऊपर लाते हैं, इस रिजेक्शन पॉइंट पर लाके छोड़ देंगे। लेकिन गलती से क्या हुआ दोस्तों, ये जो कॉन्फिडेंस यहाँ से आया था, मतलब यहाँ पर जो ट्रेडर्स ने Stock को शॉर्ट किया था, ठीक है, शॉर्ट करने के बाद उन्होंने भी बाजी को पलटी और Stock को इतनी अच्छी तरीके से ऊपर ले गए कि एकदम मूवमेंट देखने को मिला। और मूवमेंट देखने के बाद दोस्तों वो यहाँ पर सपोर्ट लिया, सपोर्ट कहाँ पर लिया, जहाँ पर रिजेक्शन था वही पॉइंट पे इसने सपोर्ट लिया और वहीं से इसने एक रिवर्सल दिया और एक वी शेप पैटर्न बनाया, मतलब एक अच्छे खासे ब्रेकआउट पे ये खड़ा हुआ है। तो आप जरूर महिंद्रा एंड महिंद्रा पे अपना फोकस कर सकते हो। आज ये Stock अपने साढ़े तीन परसेंट चढ़ के क्लोज हुआ है, ठीक है। तो फर्स्ट Stock है महिंद्रा एंड महिंद्रा। अब चलते हैं सेकंड Stock के ऊपर। अब यहां पर आप देख सकते हो सेकंड Stock है दोस्तों एक मिड कैप IT company जिसका नाम है कोफोर्ग। कोफोर्ग की अगर मैं बात करता हूं दोस्तों तो बहुत शानदार तरीके से ट्रेडिंग कर रहा है। किस प्रकार से कर रहा है देखिए, ट्रेंड को पहचानिएगा, ट्रेंड को। ये पॉइंट आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। इससे पहले भी बहुत अच्छी चीजें सिखाई मैंने, इस पॉइंट में भी बहुत अच्छी चीजें सीखने वाले हो। देखिए ट्रेंड क्या बोल रहा है, ट्रेंड बोल रहा है ये, ठीक है। आप बोलोगे ठीक है, ये ट्रेंड हम देखते हैं, ठीक है। इसी प्रकार का अगर मैं इसको नीचे लगा देता हूँ तो नीचे का ट्रेंड हो गया, इसको ऊपर लगा देता हूँ ये ऊपर का हो गया। लेकिन अभी आपको क्या दिख रहा है, खाली ट्रेंड। ट्रेंड के बाद दोस्तों गिरावट, फिर ऊपर, मतलब यहाँ पर दोस्तों जब Stock ने मतलब ये ट्रेंड बनाना चालू किया, ठीक है, फिर ये गिरावट, फिर ट्रेंड, फिर ये गिरावट, फिर ट्रेंड। अब क्या देखने को मिल रहा है, देखिए भाग रहा है, गिर रहा है, हाई बनाते जा रहा है लेकिन नया, हाई बनाते जा रहा है लेकिन नया। अब इसको मैं प्रैक्टिकल पे आपको बताता हूँ, ठीक है। प्रैक्टिकल पे देखिए कितनी अच्छी तरीके से आपको ये देखेगा, ये भागा, ये गिरा, ठीक है, ये चढ़ा, फिर यहाँ पर थोड़ा सा कंसोलिडेट किया, फिर ऊपर चढ़ा, ठीक है, फिर सडनली यहाँ तक गया, फिर गिरा, फिर ऊपर गया, यहाँ पर भी एक बार फॉल आया था, हम इसको भी इस प्रकार से लगा सकते हैं, फिर ऊपर, फिर नी-, नीचे आया, फिर ऊपर गया, फिर नीचे आया, फिर देखिए ऊपर गया, फिर नीचे आया, अब ऊपर जा रहा है। तो अब ऊपर जा रहा है दोस्तों, तो ये तो ट्रेंड हो गया। अब ट्रेंड के साथ एक टेक्निकल एनालिसिस भी हो जाए। टेक्निकल एनालिसिस क्या बोल रहे हैं, टेक्निकल एनालिसिस में ये देखिए सपोर्ट, ठीक है, सपोर्ट पे टेस्टिंग किया, सपोर्ट पे टेस्टिंग किया, ये सपोर्ट पे ऐसा भागा, ये सपोर्ट पे ऐसा भागा, ठीक है। यहाँ पर हम उम्मीद यही कर रहे हैं, ठीक है, फॉल आएगा, मानता हूँ फॉल यहाँ पर आएगा, फिर वो भागेगा। तो यहाँ पर फॉल आया था तो ये रिजेक्शन लेवल पे आके खड़ा हो गया, मतलब यहाँ पर भी एक फ्रेश ब्रेकआउट की तैयारी हो रही है। अब ये मोमेंटम आप देख सकते हो किस प्रकार से हमें देखने को मिल रहा है, ठीक है, ये मोमेंटम, तो ये बहुत अच्छा मोमेंटम हमें देखने को मिल सकता है कोफोर्ग पे। जरूर कोफोर्ग पे फोकस कर सकते हो। ये Stock आज चार परसेंट भागा हुआ है, ठीक है। चलिए थर्ड Stock पे फोकस करते हैं।
अब यहाँ पर आप देख सकते हो थर्ड Stock है हमारे लिए डिक्सन टेक्नोलॉजी, ठीक है, लगभग डेढ़ परसेंट की तेजी के साथ ये Stock क्लोज हुआ है। अब इसका क्या मूवमेंट देखने को मिला, इसका भी वही सेम मूवमेंट देखने को मिला कि यहाँ पर जिस प्रकार से तेजी दिखा है, गिरावट, फिर तेजी, यहाँ तक, फिर गिरावट, फिर तेजी, फिर गिरावट, फिर तेजी हमें देखने को मिल सकती है। एक पॉइंट ये हो रहा है, ठीक है। उसके बाद की अगर मैं बात करता हूं तो आप देखिए यहाँ पर अगर मैं मोमेंटम की बात करता हूं तो मोमेंटम में सपोर्ट लिया हुआ, ठीक है, सपोर्ट के बाद ऊपर गया, नीचे आया, ठीक है। यहाँ पर आने के बाद अगर देखिए तो फिर ऊपर गया, फिर नीचे आने की कोशिश, यहाँ तक थोड़ा हो सकता है और नीचे आ सकता है, हो सकता है थोड़ा और नीचे आए, लेकिन दोस्तों ये फिर एक अच्छा खासा अपने को लेवल्स दिखा सकता है। और जो ये दोस्तों आप लोगों को चार हज़ार, पाँच हज़ार पाँच सौ का लेवल दिख रहा है, पाँच हज़ार चार सौ उन्यासी का लेवल दिख रहा है, ये एक नया हाई हमें देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो ये मोमेंटम इस प्रकार से कंटिन्यू रह सकता है डिक्सन टेक्नोलॉजी पे। जरूर दोस्तों इस पे भी फोकस करिएगा, क्यों? क्योंकि जो वॉल्यूम की कंडीशन है वो बहुत अच्छी दिख रही है, ठीक है। ब्लूमबर्ग बैंड की अगर मैं बात करता हूँ जो अभी लगा हुआ है, तो इसके मिड में ये अभी ट्रेडिंग कर रहा है, मतलब मिड में ट्रेडिंग करना मतलब ज़्यादातर Stock में एक ऊपर साइड का मूवमेंट होना, ठीक है। अगर ये सिक्सटी परसेंट या फोर्टी परसेंट पे ट्रेड करता ना तो हम बोल सकते थे Stock पे गिरावट हो सकती है, ठीक है। लेकिन अभी ये फिफ्टी परसेंट पे ट्रेड कर रहा है, मतलब एक अप साइड का मूवमेंट हमें देखने को मिल सकता है। तो ऐसे कुछ मल्टीपल कंफर्मेशन रहते हैं ना, जब भी हम आपको टेक्निकल एनालिसिस करते हैं, ठीक है, कि आप लोगों को भी एक सही ढंग से चीज़ों को सीखने को मिले, ना कि एक रिकमेंडेड देखने को मिले। हाँ चलो ठीक है, मैं बोल रहा हूँ अब ये Stock गिरेगा, अब, अब मैंने अभी बोला ये भागेगा, अभी बोल रहा हूँ ये गिरेगा, तो अब यहाँ पर आप कंफ्यूज हो गए, कंफ्यूज पूरे आपके दिमाग के फॉल्ट उड़ गए, ठीक है, क्योंकि ये Stock आपके पोर्टफोलियो में भी है, किसी ने स्विंग ट्रेड पोजीशन बनाई है, किसी ने दोस्तों कल के लिए Stock को होल्ड करके रखा है, कोई लॉस में, बहुत सारी दोस्तों आपकी प्रॉब्लम यहाँ पर देखने को मिल रही है। तो आप क्या करें, अब आप खुद से रिसर्च करिए, ये आप लोगों के लिए सबसे बड़ा पॉइंट होगा, ठीक है। तो ज़रूर अपना डिक्सन पे फोकस करिएगा। अब यहाँ पर आप देख सकते हो फोर्थ Stock है आप लोगों के लिए रूट मोबाइल। रूट मोबाइल की अगर मैं बात करता हूँ, ये भी दोस्तों एक कंसोलिडेट फेस में भी खड़ा हुआ है, ठीक है। सबसे पहले अगर मैं बात करता हूँ, यहाँ पर Stock का सपोर्ट था, ठीक है। उसके बाद अगर आप देखेंगे अप डाउन अप, थोड़ा सा डाउन, फिर अप, फिर डाउन, ठीक है। मतलब अगर देखें तो सपोर्ट के अंदर ही इसने ट्रेड किया, ये जो सपोर्ट था, ठीक है, यहीं पर ट्रेड किया। अब अगर देखिए तो एक पॉइंट आप नोट करिएगा बहुत अच्छी तरीके से, क्या देखने को मिल रहा है देखिए, इत, ए, मतलब इतनी जगह में Stock क्या कर रहा है, कंसोलिडेट कर रहा है। मतलब दोस्तों बहुत दिनों तक इस Stock को अगर किसी ने देखा होगा तो एकदम पैनिक सिचुएशन उसको क्रिएट हो रही होगी, मतलब कि हम Stock को खरीदे ना खरीदे, क्योंकि Stock दोस्तों बस यहीं पर मूवमेंट करा है, सौ दो सौ पॉइंट की मूवमेंट दिखा रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों हमने आप लोगों को अपडेट किया है बहुत बार कि सस्टेन करना मतलब एक अपॉर्चुनिटी मिलना, अपॉर्चुनिटी मिलना या तो शॉर्ट करने की या लॉन्ग करने की, ये दो अपॉर्चुनिटी मिलना, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए, मतलब दोस्तों यहाँ पर या तो एक दो ब्रे, एक ब्रेक ब्रेकआउट आ सकता है या एक ब्रेकडाउन आ सकता है, ठीक है। तो यहाँ पर देखिए Stock में एक ब्रेकआउट आया, ब्रेकआउट आने के बाद फिर इसने सस्टेन किया और ब्रेकआउट आने के बाद देखिए सस्टेन, सस्टेन के बाद फिर फॉल, मतलब यहाँ पर ब्रेकआउट में इसने, मतलब यहाँ सस्टेन पे अगर देखें तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो यहाँ पर मोमेंटम अच्छा, यहाँ पर अपसाइड का, फिर यहाँ पर डाउन साइड का। तो इस प्रकार से दोस्तों Stock की कंडीशन अगर हम देखें तो यहाँ पर क्या देखने को मिल रहा है, यहाँ पर देखने को मिल रहा है दोस्तों इस प्रकार का मोमेंटम, ठीक है। इस प्रकार का मतलब यहाँ पर भी एक कंसोलिडेटेड फेज देखने को मिल रहा है, लेकिन गिरा हुआ है तो यहाँ पर हमें एक भागते हुए देखने को मिल सकता है, ठीक है। तो जरूर दोस्तों आप क्या करिएगा, एक रूट मोबाइल पे अपना फोकस करके चलिएगा। और यहाँ पर आप देख सकते हो लास्ट Stock है टाटा मोटर्स का, जिसने आज लगभग पौने तीन परसेंट की हमें तेजी दिखाई है, ठीक है। यहाँ तो खाली एक ही पॉइंट देखने को मिल रहा है, वो पॉइंट है दोस्तों यहाँ पर अगर आप देखेंगे काफ़ी बड़ा इसने कंसोलिडेट किया था, मतलब कंसोलिडेट करने के बाद इसने एक अच्छा खासा ब्रेकआउट दिखाया, ब्रेकआउट के बाद थोड़ा फॉल आया, फॉल में अगर देखें तो दोस्तों एक रेंज में ये अभी भी ट्रेड कर रहा है, ठीक है। अगर ये रेंज से बाहर निकलता है ना तो एक अच्छा खासा हमें अपसाइड का मूवमेंट देखने को मिल सकता है, लेकिन उसके नीचे अगर हम देखें तो यहाँ पर दोस्तों उतना प्रेशर नहीं है जितना हम एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि नीचे Stock आ सकता है, और इतना कोई बड़ा रीजन भी नहीं है कि अभी Stock में दोस्तों गिरावट हो सके, क्योंकि देखिए अभी अगर देखा जाए तो काफ़ी अच्छा ये अपना परफॉर्मेंस कर रहा है कंपनी के अंदर भी, ठीक है। टेक्निकल रीजन भी अच्छा है, फंडामेंटल भी अच्छा देखने को हमें मिल रहा है, ठीक है। तो इस पर भी आप फोकस अपना कर सकते हो, ठीक है। तो दोस्तों आप खुद से भी रिसर्च करिए, देन उसके बाद जो भी डिसीजन होता है, जो भी Stock आपको पसंद आता है उस पर आप आराम से अपना काम कर सकते हो, ठीक है। तो ये थे आप लोगों के लिए बेस्ट फाइव Stock जिस पे आप लोगों को मैंने टेक्निकल रीजन, मेरा ओपिनियन आप लोगों के साथ शेयर किया है, ठीक है। चलिए तो मैं इस वीडियो को क्लोज करता हूँ। ये वीडियो आपको पसंद आया तो प्लीज़ दोस्तों इस वीडियो को लाइक करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा, क्योंकि डेली बेसिस पे हम आप लोगों के लिए इसी प्रकार के बेहतरीन अपडेट लाते रहते हैं। तो थैंक यू दोस्तों।